इस अदारे के हैं इहुल अद्विया जिसे हम एहम सब्जेक के बहतरी तरीके से पढ़ाने और समझाने वाले और युनान के हुटारिक लिखी गए किताब युनिवर्सर के हुटारीक दॉक्तर पैश एंवसर को दावत सुखन पैश कर दी हुटे हो यहां आयों और अपना इधार के आश पैश कर दी हमने कर्या को सरी अधिया, दीने को सरी का अधिया, ये उनुखिती जो सहानी है, इसमें यूनानी सबसे पुरानी है, मैं शेड़ू स्टेज पे तश्रीम फार्मा, संद्रेम फिल्म, एस्पेकर प्रिंजबन साहब, और हमारे सेलियर, टीछर्स, और स्टुडेंट्स, अश्लाव अलेकूँ। सबसे पहले आप लोगों को इनाइडे को मुबारकबाद पेश करने जाओं गूहाँ। और खास्तोर से ही इस मैच को, टाइडन मैच को बेहाद मुबारकबाद के आप लोगों ने इस प्रोगाम में इस प्रोगाम में अच्छे सुगा जाया। अच्छे सुगा जाया। एक बात वह यहां सबसे पहले सिकिर करना चाहूँगा कि आप लोगों ने जो नीचे लिखा है जिनाइडे 2024 उसकी तालुक से कि मैं देख रहा हूँ सोचल मीडिया के जरीवित पुरे हिरुस्तान में जुनानी डे जब सिर्विट किया जाता है तो कुछ लोग लिखते हैं कोई कोलेज वाले बॉल्ट जिनाइडे कोई लिखता है जिसना जुनानी डे तो कोई कुछ और कुछ जैसे अर्टिवा में अ दिल्ली से वो हमारी एपेक्स बॉड़ी है तो वो जो लिखती है वो अफिस्यल हुआ और वो लोग सिस्यारियों वाले लिखते हैं जुनानी डे 2024 अगले साल लिखेंगे जुनानी डे 2025 तो यह मेरे समझ से यह सरी तरीता है और आपने उसको लिखता है और आगे जो अगले जारी रखेंगे जिनानी डे 2024 तो यह अर्माइज दिनते हैं यह असल तरीखा है नके इसको जिनानी डे लिखेंगे या बट जिनानी डे और कोई भी इस तरीके इस तरीके आप डेस रवेट किया जाता है तो एक थीम कोभमेंट के तरफ से जो बोडी आपेक्स बोडी में तो सिसी अबिन में इस साल जो जो यह सिक्रिद युनानी डे बनाने के काईदाल किया तो उसमें एक थीम दिया जो सायद आप लोगों को पता नहीं होडा या आप पढ़े होगे तो पता होडा वो थीम यह है कि युनानी मेडिसिन फौन आर्थ वान है यानि इसका मकसद य लिए कि हम युनानी को आपने गुलोबलाइजेशन करने की प्रोशिश करें दुनिया में आपनी सतर के इसके इशाहत की और इसकी प्रोपेगेशन के लिए हम लोग काम करें तो यह इसके पीछे एक मकसद था युनानी मेडिसिन फौन आर्थ बहुन है तो अगले साल जो करें वो लोग अगले साल की थीप को पहले से पता करें उससे रिडेटेट चिजों को वो करें तो जाना बेतर होगा और एक और चीछ में यहां चीपर करना चाहूँगा कि यह जिवानी मेडिसिन नहीं सिस्टम उप मेडिसिन दुनिया की वाहिद ट्रीडिसिन सिस्टम वाहिद नहीं सिस्टम उप मेडिसिन जितने हैं युलाली आईवयदा, सिध्धा सबस्क्रांद beim से निए जो करना जो के सिस्टेम के सकते हैं उल्अपएथी के कि बेसिक प्रिंसिपल्स में ये कुछ सिस्टम हमारा जो एस्टेबिस है जो ग्रीक के रहने बालते हैं वहां से शुरू हो करके ये एरान और उसके जर्में से हमारे हिंदुस्तान कर पूंचा तो ये हमारी दवाय है हमारा सिस्टम एक ऐसा वाहिद सिस्टम है जिसको आप ग करें एक कि प्रेंद सिस्टम एने जो सिफ्ते ड़त थे होगें अपनेुक्ते दो ह्योग ये क्यों अपने को लोग ग्रेट का समझते हैं लेकिन आपको यह फखर होनी चाहिए कि हमारे जो माजूल है जो हमने हमारी दुए हैं वो दुनिया के तक्रीबर हर मेस को हर जाती के दुनिया के अलग अलग रेस के लोग है अफ्रिकन रेस के लोग लगे चोड़े होते हैं हंदुस्ता एके बॉस्तां के बताया इंडीय में इंटीन कोई त्वेस्तां को याद करते हैं वो इसने याद किया क्योंकि उसके ये परसिडेंट रहे एंडीय में अगरेस के डूने आपको हकीम कहना है थोड़ा सा लो समझतें हैं तुप पलंगीत ती करेंगे घरिट को भी है या बहुत ब़ूस्य पहुत के कि ます करणा है नीदिया भी भी मतम भी है जो यह जो लबस हकीम है जो हम लोग अपने आपको हकीम कहने में थोड़ा सा दो समझते हैं, ये हकीम अपने आप में बहुत बड़ा लग्ज है जिसको हम लोग उसके काबिल अपने आपको नहीं बना सकते हैं, ये हमारे असलाब थे जो उस लग्ज को सही माइने में उसको इज़त देते थे, कि हकीम का मतलब होता है कि जिसके जो विज्डम से फराब हुआ हो और वो कई सारे फंता मही हो तो हकीम अजमन खान साहब ना सिर्थिप से और मेडिसिंग में माहिक थे बलकि वो एक पोईट भी थे आप रेखता पे सच की जेगा कि कई घजले उनके रेखता वालों ने लिखी हुई उपनी मौई के साथ दिल्ली आया थे, उसके अगले ही दिण हके प्रह काम के शरीफ मझीर में पहुचे और इनसे मुला खान का तो पिछले जिनों में डिली गया था तो लूप दिल्ली में जाते हैं तो पु बुटू मीनार गेर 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 दें जाते में या जाल इला दें तो यहां से जुनानी कार्फ़रोक हुआ। जिस शरीफ कांदान के रहने वाजाती मजमुल उसामति इसको आज हम उजाद करें वो बहुत ज़ज़ ज़गार में है, अभी भी नेकिर वहाँ पे नेम प्लेट है में वहाँ गया, वहाँ फोटो की जाए गया आया अभी भी है और इसको कोवर्मिंट आफ इंडिया में अपने इंडर में ले ले लिया है और इसको एक डिस्पेंसरी वहाँ पे सुरू कर दिया, अभी भी भी है उसी कछेट सामने गालिब की हमेली है जो हकीम अजमा खान के पक्रूप का उक्की मिल्कियत थी, उनके वालिद में किराये पे गालिब साथ को लिखर दिया था, गालिब की अपने तो इखर नहीं था, वो किराये पे रह दे गया, तो बस अंदुस्तानी दर्वा खाना की जश्ट अपोजित गालिब की हमेरी है अजिर दिली में काफी ख़बर में था, सुनेरी में जिसको गॉविंट हटाना चाह रही है वहां से कि वह एक चवराहे को भीच बीच में है, उसके बारे में भी का गया है कि बनवाये तो किसी और में था साथ चार साथ बहन सो साल पहली पुरानी मजीद है, लेकिन उसका अधिरी करिष्ट्रक्शन आप हमारे हकीम अजमन इच्छान में करवाया था, और उसके चारों तरफ जो इसके चारों तरफ एक बांट एक गार्डेन है, उस गार्डेन को किसी जमाने में रहा कर जोड़ान साब का हकीम जी का गार्डेन को तो इतनी इज़त थी, आज भी ह हकीम हजमान खान झो जांगत कमिलिया- इस्लामिया लेस्टान के सबसे बढ़ा और गहिस्टि में एक दो नमर पर आता है सबसे बड़ उनिवर्सिटिटी वो हमारे हखेम खान की देर है उनकी उनका बनाया हुआ उनकी तामीर करदा वो उनिवर्सिटी है और सबसे पहले वाइस जैंसरा रखी मजबन खान थे उसके और रखी मजबन खान के आखरी वक्त में ऐसा है कि एक बार इसी नहुवत आई कि उनिवर्सिटी में पढ़ने पढ़ने वानों टीजर्स की सेलरी देने के लिए पैसे कम थे तो उन्होंने अपनी घड़ी और उन् और रुटबा ऐसा था कि जब सिर्फ मरीजों के फेस दे करके चेहां दे करते दे को तुम्हारी तुम्हारी क्या मर्स है और ये तभी जाते हैं पार गईबों को अपने घर के शरीफ मिलिद में देखने थे तो फ्री मेलाज करते थे लेकिन उस जमाने में आज से सौ साल प आप लोग अंदाजा लगाएं कि 17-17 से सल पहले जब कोई 10,000 रुपय ले रहा है तो आज के जमाने में उसका क्या वेलू होगी तो ये था हमारा लुप्राग जो इस डेंपे हम लोग को इस चीज को याद करना था इसको बुना रहा है सब्सक्राइब करना है तो नहीं कहूं रहा है कि कुछ बच्ची यहाँ पर मैं इस इन्वर्शिषी निशूठ के बारे के कुछ बादर करना चाहता हूं कि यहां आये जादा दिन नहीं हुए जब मैं यहां आने से पहले सच की आको निखेडा देकिन ये बहुत बड़ी सादत की बात है, ये जो चुक्ता है, जो अरिया है, ये युनानी के तालुक से, युनानी की तारीख में बहुत नाम भिज़ता, बड़े-बड़े अतिप्पा इधर बुज़रे है। कि दौलताबाद फोर्ट में भी चाहिम साहक के इक रहा कर देते, वीड मोमिक, तो वहाँ पे जब नुगलों ने हमला किया, तो उनकी लिड़ेडिरी और उनकी किताबों को चला दिया, उनकी किताब भीसाले गोंकुड़ादा फोर्ट में जो परकूंदा पोर्ट में पहले तो उनकी लैबरी को चला दिया, फिरो बड़े उनका दिल भारी होगी और उनको यहां से जाने का फैसला करने, इरान के थे, तो फिर गुल्पंडा के बाथ साने उनको बुलाये कि आप बबारे यहां आईए, उन्होंने पुझी इजदी फिर वहां गये, तो उन्होंने फिक किताबे लिखे और टिब के तरक्ति में बहुत पहलों अदा किया, उसी तरह से गुल्पंडा फोर्ट इसी खिते का इलागा, इसी इलाके को राता है, वहां पे मील मुमिन थे, गुल्पंडा फोर्ट ने, बड़े हकीम मील मुमिन आप लोगने तारी के तिम में पढ़ी हो हमारी ये हैश्रियत थी, मीर मुमिन की या हकीमों के लिए फक्र के बात होनी चाहिए, कि मीर मुमिन को बुली कुदिवसान ने इकनी इज़त बक्सी, कि उनको पेश्वा बना गए, यानि प्राइम मिनिस्टर के बराबर का दर्जा के थे, और उनको जो हकीम शार्थे, ना खादरबाद को अपिराइडिस में लिखा कि मैं इसको किसको हम के तरह बनाना चाहता हूँ, और उन्होंने ही वहाँ चार मिनार बनाया, वहाँ पे एक ताइरा उन्होंने बनाया है, और दाइरा बनाने वाला और पे खाई सारे हो, जितने गेट्स देखते हो इस शहर को होता था, तो यह हकीम लफ्ज जो है, बहुत बड़ा लफ्ज है, इस को हम लोग नहीं कर सकते हैं, इसके साथ जो है, हम इंसाम नहीं कर सकते हैं, उसी तरीके से यहाँ से सौत मजुटे के आजपास अहमद मगर की रियासत है, वहाँ भी एक बहुत बड़े हकीम आग करते हैं निजाम शाही करिया करें, हुस्तम जुजानी, उलकी कितार है, जखिरा निजाम शाली, जो दिक की बहुत मश्कुल खितार है, तो इस पेजिया से इतने बड़े-बड़े हकीम पैदा होगे हैं, तो हम लोगों को भी यहाँ गोने कर इस जगह से थालिम आशिव करने के विए फक्त होने चाहिए अब मैं यह बताना चाहता हूं कि जब मैं यहां आने से पहले कुछ यहां के पूराने बच्छों से वो कॉंटेक्ट गिया पिसके बारे में कुछ बता हो कि यह कैसा है क्या है तो उन्होंने दिरिटीफ इटवेट दिया था कि वह एरिया में अधु कि वह लें गुगल से बता है कि खेडा मत्ला होता है दिहात, बिलकिल गॉख जहां पृस लिभाया सब्लेट ने ही है तो यहां बचों को भी शिकायत बहां करती हैं शिकायत हो क्या नीजचा लाएं यह जगा और मैं आपनों सभी इत दर्खास चाह Обहते हाम वहार जीज का दूपेहनी बहुता है अच्छायां गेहने जो कि अच्छाय को देखें से अच्छायों से आप खाई उठाएगें जैसे कि इस जगा यह एरिया है, ऐसे जगाँ पे करोड़-पत्ती लोग, अरणपती लोग, ऐसे जगाँ पे हॉली दे बनानी जाकर, कि चारव तरह पहाड हो, तो यह हॉली कांनी डेस्टार के तरह है, इतने शहांदार महौर और इतने शहांदार हला हुआ है, अडेसे शां गिरने आती है जो हर जगा नहीं होती है तो रात खुब्सुरत भी तो होती है रात में आस्मान सिर्थ चांड तारों समझेगें आस्मान कितना खुब्सुरत होता है और रात की तनहाई भी एक अपने आप में एस्ताहियत रखती है जिसमें हम आराम कर सकते हैं शुकुरत कर सकते हैं तो इसलिए आप यहां की कर्णियों को नजल अंदाज करते हैं अच्छाईयों को वो जो है अपनाएगे मैं आपको बता दू किसी भी कॉलेज की कि आप अगर करना चाहिए तो आप उसके प्रोडक्स के हिसाब करेंगे कि यहां के प्रोडक्स आगे जाकर क्या करेंगे तो मैं आप लोगों को एक सीज बता दू कि इसी कॉलेज से पढ़े हुए बच्चे हिंदुस्तान के दो सबसे बड़े अधारे जो पीजी के दो करने चाहिए और इससे जब मोटिवेशन देनी चाहिए तो उसके लिए एक शेर है मैं आपको सुनाना चाहूंगा जो आपके क्लास में बच्चे को बताता था कि था जिने होस्ता सब्सक्राइब यह जो आइने पे गुबार है तेरी निजर का फिसार है आइने एक सक्स जो आइने में खुबार है तेरी चेहरे का फिसार है था जिने होस्ता सब्सक्राइब का वो इसी आइने में सब्सक्राइब गये मैं मैं अपी बात अब पता हुआँगा सब्सक्राइब का उसारा आ रहा है यहां के लड़के बहुत जादा हैं तो मैं उनकी ने भी एक शिर्क है कि जो रहा छोड़ा है एक मौनल है उन्यरा आहमत की शायद आप लोगों को यह दो लाइने मैं समझता हूँ कि आप लोगों को यह दो लाइने ना आप मैं स्टडी टेबल के आगे लिग ने चाहिए मोटिवेशन के लिए वो यह है कि मेरा आहना मिलती है कि एक लड़की कहती है कि जब तुम एक लड़की कहती है कि मेरे बारे में जब कोई दिखे तो वो क्या लिखे वो यह कहना चाहरे है कि सुनो न लिखना कभी तुम मेरे रंग और रूब चाल के बारे में सुनो ना लिखना कभी तुम मिरे रंग और रूब चाल के बारे में तुम लिखना तुम लिखना मेरे खौब मेरी उलाग के बारे में सुनो ना लिखना कभी तुम मेरे रंग और रूब चाल के बारे में तो लिखना, तो लिखना मेरे खौब मेरे वड़ान के बारे में। मतलब यह है कि, और मैं भी बात पत्म करने से पहले मुए यह कहने चाहूँगा, कि मैं कोस्टर्स को देख रहा था, तो यह कोस्टर बच्चों ने बनाई, लड़क्यों में बनाई हुई है, तो यह अच्छा लगा, लेकिन उसे मुझे एक शिकायत है, वो यह है, कि शायद जगह के कमी के वज़ए से वो लोग इनने सीना का नाम उस पर एंड नहीं करता है। इनने सीना, तिनने युनानी के युनानी दुन्या में सबसे बड़े, सबसे बड़े सितावे हैं। आप जब अगर उनको नहीं दिख रहे हैं, उनको जगह नहीं दे रहे हैं, तो यह हमारे लिए हैं। तो आप लोग इसके बाद का लगें, अरक सिर्फ एक बंदे का उसके बनाना होता ना, तो आपको इबने सीना की लिए जगह देने चाहिए है। क्यों? क्योंकि इबनसीना वा ग्रेटेस्ट माइन अवल ताइम। इबनसीना वा ग्रेटेस्ट माइन अवल ताइम। इबनसीना वा ग्रेटेस्ट माइन। इबनसीना वा ग्रेटेस्ट माइन। इबनसीना वा ग्रेटेस्ट माइन। प्रेटेस्ट माइन। जो बच्चियों ने जो तराना पढ़ा था, वो तिपे हिरानी में तराना पढ़ा था, मैं उनको एक पराव के बाद देता हूं, जोने बहुत अच्छे से लिखा, और आप लोग प्रोगाम के बाद चारों जो पढ़े हैं आप, वो मुझसे मिले, मैं आप लोगों को इसके जो बिब आप लाझा